इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं रेड गेर की दरफ से आने वाले कोस्मो 7.1 गेमिंग हड़सेट के बारे में लेकिन उससे पहले कर दीचे हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो सबसे पहले को आपको सेद शीम नामिले तो आप इसको है करसे बाँफ है आपको बॉक्स ऐड़ेवारे एका का में यह जाता है propą जो की काफी इस तो रहेकि ब्ल बीडिद वीमिल पहले को बस्ती कुछ ऐसे ही है जो कि हम पढ़ लेके बाद में और यह सीडी मिलती है जो कि किसी काम की नहीं है हमारे लिए क्योंकि हम ड्राइवर्स नेट से डाउनलोड करने वाले हैं वायर की क्वालिटी हम देख लेते हैं हैड़फोन के वायर भाइब काफी अच्छ लिगी मुझे और इ यहां पर आपको मिल जाता है एक कंट्रोलर जहां से आप स्किंटेर को भी और माइक को भी मियूट कर चकते हो और अगर हम सब्सक्राइब कर एं तो आपको काफी प्लैक्सिवल हैड़फोन से अबट करें हैं और अगर माइक के बारे मदा है तो मैं इसी के माइक से और यहां से आप इसकी light को on off कर सकते हो, और यहां से माइक को भी on off कर सकते हो, और यहां से volume up, volume down कर सकते हो, आप देख सकते हैं, इसके mic पर भी आपको light यहां पर मिल जाती है, यहां पर अगर हम headphone के उपर से देखें, तो यहां पर आपको दो steel की strips मिल जाती है, जो कि काफी ही flexible आपको यहाँ पर मिलती है और यहाँ पर आपको Red Gear का logo मिलता है overall मैं बता दूँ तो इस headphone की build quality आपको बहुत अच्छे मिलती है हम बात करें इसके sound quality के बारे में तो वो भी आपको बहुत अच्छे मिल जाती है for gaming, battle royale games में low sound and high sound का काफी ज्यादा importance होता है जैसे कि low sound जैसे कोई enemy crawl करता है तो उसकी आवाज घिसकने से उसकी आवाज जो होती है low sound वो हमारे कानों में जानी बहुत जरूरी होती है अगर हमको match जीतना है तो वो ऐसी low sound और high sound को यह headphone काफी अच्छे से manage कर सकता है और जो एक बात मैं बता दूँ इसकी जो ear pads है वो पूरा ear को अपने cover कर लेते हैं और अंदर की अवाज बाहर नहीं जा सकती हो बाहर की अवाज अंदर नहीं आ सकती हो पूरा cover कर लेते हैं वाई साब पूरा दबा लेते हैं इस headphone की के वाल मुझे एक ही अच्छा लगा तो करिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तो तब तक के लिए मिलते हैं इसके नेक्स पार्ट में